बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। I am Zainab Fatima, your science teacher. हम पढ़ रहे थे unit number 11, that was the Environment. अभी तक हमने पढ़ा कि Environment में कितने कंपोनेंट्स होते हैं, वो आपस में किस तरह से इंटरैक्ट करते हैं। उसके बाद मैंने आपको दो डेफिनेशंस बताई, Food chain की और Food web की। इससे पिछले लेक्चर में हमने ये पढ़ा कि एक ऑर्गेनिज्म अपनी एनर्जी दूसरे ऑर्गेनिज्म तक किस तरह पहुंचाता है और एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में किस तरह से कन्वर्ट होती है। आज हम पढ़ेंगे an important interaction that happens in our ecosystem. तो आइए शुरू करते हैं। तो हमारा टॉपिक है Predators and Prey. Predators और Prey का जो रिलेशनशिप है या आपस में interaction है, वो Ecosystem का एक बहुत इंपॉर्टेंट interaction है। यहाँ लिखा है an important interaction between organisms living in an Environment. हमारी Environment में जो लिविंग और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स हैं उनका आपस में इंटरैक्ट करना काफी जरूरी है। और हमने इससे पिछले लेक्चर में जब ट्रांसफर ऑफ एनर्जी को डिस्कस किया तब आपको पता चल गया कि किस तरह एक ऑर्गेनिज्म का या एक चीज का दूसरे से इंटरैक्ट करना इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर लिखा है कि Predators और Prey का आपस में interaction हमारी Environment के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए जरूरी है कि आपको पता हो Predators क्या होते हैं और Prey क्या होते हैं। Number A is predator, an animal that naturally preys on others. ऐसा एनिमल जो नेचुरली किसी और एनिमल को Prey करता है। P R E Y, prey stands for, uh, hunting. मतलब कोई भी एनिमल अगर एक और एनिमल को हंट करता है, हंट करके उसको किल कर देता है और फिर उसको खा जाता है, मतलब फीड करता है किसी और एनिमल पे, तो हम उसको कहेंगे that it is a predator. अब वो जिस ऑर्गेनिज्म को या जिस एनिमल को जाकर किल करेगा और फिर उस पर फीड करेगा उसको हम कहेंगे Prey. A prey is an animal that is hunted and killed by another for food. ऐसा एनिमल जो कि किसी और एनिमल, मतलब अपने से ज्यादा ताकतवर एनिमल के हाथों शिकार बन जाता है और वो उसको शिकार करके मार देता है और मार के खा जाता है, ऐसे एनिमल को हम कहते हैं Prey. तो Predator और Prey का आपको पता चल गया कि ऐसा एनिमल जो कि दूसरे Animals, मतलब कमजोर Animals को मारता है और मारकर उनके ऊपर फीड करता है, उसको हम कहते हैं Predator. और वो एनिमल जो कि मरता है और खाना बन जाता है अपने से ताकतवर जानवरों का, उसको हम कहते हैं Prey. इनका आपस में interaction हमारे Ecosystem के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एक की पॉपुलेशन जो है वो दूसरे की पॉपुलेशन को अफेक्ट करती है। हम देखते हैं किस तरह।
Both populations affect each other. यहाँ पर मैंने लिखा कि Predator इंक्रीज करेगा तो Prey डिक्रीज कर जाएगा। यहाँ हम एग्जाम्पल लेते हैं लायन की या टाइगर की। टाइगर जो है वो Prey करता है, मतलब हंट करता है डियर को या फिर जेब्रा को। जब वो जेब्रा को हंट करेगा और उसके ऊपर फीड करेगा तो ऑब्वियसली जो जेब्रा की पॉपुलेशन है वो डिक्रीज करेगी, जबकि जो लायंस हैं जो खा रहे हैं वो खा के ज्यादा पॉपुलेशन को इंक्रीज करेंगे। तो लायन की पॉपुलेशन ज्यादा होगी, इसका मतलब कि हमारे जेब्रा या फिर डियर की पॉपुलेशन कम होगी, क्योंकि ज्यादा लायंस मौजूद होंगे उनको हंट करने के लिए। अगर इसके बरअक्स मैं कह दूं कि Predator की पॉपुलेशन डिक्रीज करे तो Prey जो है उसकी पॉपुलेशन इंक्रीज करेगी। इसको हम कहते हैं इनवर्स रिलेशनशिप। इसकी भी वही एग्जांपल ले लीजिए, अगर लायन की पॉपुलेशन डिक्रीज कर जाती है, इसका मतलब कि Prey मतलब जो हमारा डियर या फिर जेब्रा होगा उसको हंट करने के लिए ज्यादा लायंस मौजूद नहीं होंगे और इस तरह उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज करती जाएगी और जो लायंस हैं उनकी पॉपुलेशन डिक्रीज होगी। That is the interaction between a predator and a prey. अब हम जाकर देखते हैं कि Predator और Prey जो है वो आपस में किस तरह से इंटरैक्ट करते हैं और Predator किस तरह के स्पीशी को या फिर एक पॉपुलेशन में से किस तरह के इंडिविजुअल को एक्चुअली हंट करता है। तो यहाँ पर मैंने एक पॉइंट लिखा, when a predator eats its prey, it removes individuals from their population. Obviously जब कोई Predator, फॉर एग्जांपल अ लायन, जब वो Prey करता है किसी कमजोर जानवर को या हंट करता है किसी कमजोर जानवर को, जैसे कि हमारे पास एग्जांपल है डियर की, तो डियर की जो पॉपुलेशन है वो डिक्रीज करेगी, जबकि लायंस जो कि खा रहे हैं, फीड कर रहे हैं, वो फीड करके एनर्जी लेंगे और उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज करेगी। यहाँ लिखा है कि जब कोई Predator अपने Prey की पॉपुलेशन या Prey की स्पीशीज में से किसी भी इंडिविजुअल को Prey करेगा, हंट करेगा, तो उस Prey की पॉपुलेशन डिक्रीज कर जाएगी। और यही बात मैंने अभी आपको एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन की। यूजुअली द सिक और द ओल्ड, यहाँ पे मैंने इंडिविजुअल्स को अंडरलाइन किया और बताया कि वो किस तरह के इंडिविजुअल्स हैं जो कि शिकार बन जाते हैं Predator का। तो यहाँ लिखा है वो यूजुअली ऐसे इंडिविजुअल्स होते हैं जो कि या तो सिक होंगे या तो बहुत बूढ़े मतलब ओल्ड होंगे। अब सिक इंडिविजुअल्स ऑब्वियसली अगर कोई बीमार होता है तो उसकी एनर्जी लेवल डाउन होता है। अगर कोई Predator शिकार करता है किसी कमजोर जानवर का तो बाकी जानवर तो जल्दी से भाग जाएंगे, मगर जो बीमार जानवर है वो नहीं भाग सकेगा और इवेंचुअली शिकार बन जाएगा हमारे Predator का। बिल्कुल इसी तरह जो बूढ़े जानवर होंगे, old species of a certain population, वो भी Predator से बच नहीं सकते और उनका शिकार हो जाते हैं। अब इस तरह के सिक और ओल्ड इंडिविजुअल्स का अगर शिकार हो जाए तो किसी भी किस्म का नुकसान नहीं होता स्पीशी को। मतलब अगर हमारा Predator किसी बीमार या फिर बूढ़े स्पीशी का शिकार करे तो हमारी पॉपुलेशन को ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों?
क्योंकि नंबर वन जो सिक इंडिविजुअल होता है it spread disease to others. अगर किसी पॉपुलेशन में एक सिक इंडिविजुअल होगा तो वो जो है बाकी पॉपुलेशन के अंदर डिजीज ट्रांसफर कर सकता है। It sounds rude, मगर ऐसा ही है। अगर पॉपुलेशन के अंदर कोई सिक या फिर ओल्ड इंडिविजुअल हो और उसका शिकार हो जाए तो पॉपुलेशन को नुकसान के बजाय फायदा होता है, क्योंकि नंबर वन जो सिक इंडिविजुअल होता है वो हेल्दी इंडिविजुअल्स की तरफ डिजीज ट्रांसफर कर सकता है, जबकि जो ओल्ड इंडिविजुअल है it uses up the valuable food supplies. For example अगर डियर की बात की जाए और अगर कोई बूढ़ा डियर है जो कि ब्रीडिंग नहीं कर सकता, मतलब रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता, इन्फेंट को जन्म नहीं दे सकता, तो होता यह है कि उस वो जब फूड सप्लाईज को कंज्यूम कर लेगा तो बाकी जो हेल्दी इंडिविजुअल्स हैं, यंग इंडिविजुअल्स हैं, उनके लिए खाना नहीं बचेगा या फिर कम हो जाएगा। इसीलिए कहते हैं कि जब भी किसी पॉपुलेशन में सिक इंडिविजुअल या ओल्ड इंडिविजुअल का शिकार हो तो पॉपुलेशन को फर्क नहीं पड़ता। हाँ, अगर किसी हेल्दी इंडिविजुअल का पॉपुलेशन में शिकार हो जाए, मतलब अगर डियर की ही बात की जाए तो लायन अगर किसी बूढ़े डियर का शिकार करेगा तो वो पॉपुलेशन डिक्रीज नहीं करेगी, बल्कि उस पॉपुलेशन को फायदा होगा। बिल्कुल इसी तरह अगर वो किसी बीमार डियर का शिकार करता है तब भी पॉपुलेशन को फायदा होगा, नुकसान नहीं होगा। मगर अगर वो किसी हेल्दी डियर का, यंग डियर का शिकार कर ले तो पॉपुलेशन जो है वो डिक्रीज कर जाएगी और एक्सटिंक्शन की तरफ चली जाएगी, जिसको हम कहते हैं किसी भी स्पीशी का खत्म हो जाना। तो यहाँ लिखा है none of these are capable of breeding. जैसा कि मैंने आपको बताया कि ना तो कोई सिक इंडिविजुअल ना ही ओल्ड इंडिविजुअल एक एनिमल स्पीशी का ब्रीड कर सकता है, इसीलिए वो बोझ होते हैं अपनी सर्टेन स्पीशी के ऊपर। यहाँ एक पॉइंट लिखा है that the future of species depend on its healthy individuals. Healthy individual के ऊपर एक स्पीशी का फ्यूचर डिपेंड करता है। ये हेल्दी इंडिविजुअल या यंग इंडिविजुअल्स ने अपनी स्पीशीज को आगे बढ़ाना होता है, वो किस तरह? वो इस तरह के ब्रीडिंग करने के बाद जब वो रिप्रोड्यूस करेंगे और एक नई जनरेशन बनाएंगे तो इनकी स्पीशी जो है वो नस्ल दर नस्ल चलती जाएगी। जबकि अगर ये हेल्दी इंडिविजुअल शिकार हो गए किसी Predator का तो फिर हमारे पास बच जाएंगे या तो सिक इंडिविजुअल्स या फिर ओल्ड Animals जो कि ब्रीड नहीं कर सकते और बोझ हैं स्पीशीज के ऊपर। When a young one is hunted, prey population begins to decrease. जैसा कि मैंने आपको बताया, जब भी कोई यंग या फिर हेल्दी इंडिविजुअल का कोई भी एनिमल शिकार करेगा तो वो जो Prey पॉपुलेशन है, मतलब वो पॉपुलेशन जिसका शिकार हो रहा है, उसकी पॉपुलेशन डिक्रीज हो जाएगी, मतलब उसकी पॉपुलेशन का नंबर डिक्रीज कर जाएगा। तो आपको पता चल गया यहाँ पर कि किस तरह Predator जो है वो Prey की पॉपुलेशन को अफेक्ट करता है। मैं आपको ये समझाऊंगी एक ग्राफ की मदद से ताकि आपको और अच्छे से समझ आ जाए।
यहाँ पर मैंने एक पॉइंट मेंशन किया that fewer predator means fewer prey will be eaten. इसका मतलब ये है कि अगर Predators कम होते हैं तो ये कम हंट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर लायन की पॉपुलेशन कम होती है तो ऑब्वियसली काफी डियर बच जाएंगे हंट होने से, शिकार होने से। This allows the prey population to increase. इस तरह Prey पॉपुलेशन इंक्रीज कर जाएगी। ऑब्वियसली जब लायंस मौजूद नहीं होंगे डियर को Prey करने के लिए, हंट करने के लिए, तो जो डियर की पॉपुलेशन है वो आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज कर जाएगी। यहाँ पर मैंने एक ग्राफ बनाया जिसमें वाई एक्सिस पे आपको मैंने पॉपुलेशन दिखाई है और जो एक्स एक्सिस है वहां बता रहे हैं हम टाइम। यहाँ पर दो तरह की लाइंस हैं। Number one is a dotted line जो कि ब्लू कलर की है and number two is black line जो कि डॉटेड नहीं है। याद रखिएगा कि दोनों डिफरेंट स्पीशी को या फिर डिफरेंट Animals को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जो डॉटेड लाइन है ब्लू कलर की वो आपको बता रही है Predator की पॉपुलेशन, मतलब आप यहाँ पर एग्जांपल ले लें लायन की पॉपुलेशन की। सेकंड है ब्लैक लाइन, जो कि ब्लैक लाइन है ये आपको Prey पॉपुलेशन यानी डियर की पॉपुलेशन एक्सप्लेन कर रही है। अब आपने देखा कि जब एक पॉपुलेशन इंक्रीज कर रही है तो दूसरी डिक्रीज कर रही है। वो किस तरह? डॉटेड लाइन से हमें बता रहे हैं Predator की population. This is the predator population. Predator वो एनिमल था जो कि शिकार कर रहा है अपने से कमजोर जानवरों का। तो Predator की पॉपुलेशन यहाँ जब कम हुई, यहाँ जब कम हुई तो Prey की पॉपुलेशन इंक्रीज कर गई। क्यों? क्योंकि Predator वहां मौजूद नहीं था शिकार करने के लिए कमजोर जानवरों का, इसलिए जो कमजोर जानवरों की स्पीशी है उसकी पॉपुलेशन इंक्रीज कर रही है। अब यहाँ आपने देखा कि ये जो पॉपुलेशन है यहाँ जाके इंक्रीज कर रही है, इसका जहां पर पीक बन रही है वहां पर इसकी नीचे वाली पीक बन रही है। जैसा मैंने आपको बताया they are inversely related to each other. एक पॉपुलेशन के इंक्रीज कर जाने से दूसरी पॉपुलेशन डिक्रीज करती है। बिल्कुल इसी तरह इस ग्राफ में बताया गया है, एक जगह जब इंक्रीज होगा तो दूसरी पॉपुलेशन डिक्रीज करेगी और जब ये पॉपुलेशन डिक्रीज करेगी तो पहली पॉपुलेशन इंक्रीज कर जाएगी। इसको कहते हैं the relationship between a predator and a prey. यहाँ पर मैंने एक पॉइंट लिखा है, notice that the number of predator is always lower than the number of prey. Dotted line से मैंने आपको बताया कि Predator की बात हो रही है। अब आपने देखा वो लाइन जो कि Predators को इंडिकेट कर रही है या रिप्रेजेंट कर रही है वो ब्लैक लाइन से नीचे है। इसका मतलब ये है कि Predator की पॉपुलेशन नेचुरली कम होती है as compare to their prey. मतलब लायन की पॉपुलेशन हमारे वर्ल्ड में कम होगी as compare to the population of deer. This is a natural phenomena that Allah has created so that any species that is being preyed, मतलब जिसका शिकार हो रहा है वो एक्सटिंक्ट ना हो जाए, मतलब इस दुनिया से खत्म ना हो और जो सिस्टम है खाने का और एनर्जी ट्रांसफर का वो चलता रहे। तो उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया the relationship between a predator and a prey. आज के लिए इतना ही, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज।